रियल सेट से रियल पर डिफाइन है और एक कंडीशन है एफ ज़ीरो जो है वो ज़ीरो है और डेरिवेटिव जो एफ है उसका मोड अगर लेते हैं तो वो लेस देन इक्वल टू फाइव है फॉर ऑल एक्स के लिए। तो हम यहाँ से क्या कंक्लूड कर सकते हैं एफ वन के बारे में। तो एफ वन की जो वैल्यू है वो इन इंटरवल्स में लाई करेगी या एक सेट में। तो यहाँ पर आप ए बी और डी ये इंटरवल देख सकते हैं और जो ऑप्शन सी है यहाँ पर ये आपका इंटरवल नहीं है, मतलब सेट कह सकते हैं। तो किस सेट में, इंटरवल भी एक सेट होता है, तो किस सेट में एफ वन की वैल्यू लाई करेगी। तो सबसे पहले इस सवाल को करने के लिए हम एक काउंटर एग्जांपल से इसको प्रोसीड करते हैं। तो हम एक एफ एक्स कंसीडर कर लेते हैं जो गिवन हाइपोथेसिस को सेटिस्फाई करता है। अगर मैं f x equal to five x अगर सेट ले लेता हूँ तो ये एफ ज़ीरो इक्वल टू ज़ीरो की प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करता है और साथ ही साथ जो इसका डेरिवेटिव होगा यानी कि एफ प्राइम एक्स होगा वो फाइव होगा, यानी कि इसकी वैल्यू जो है वो लेस देन इक्वल टू फाइव, ये वैल्यू भी आपकी ट्रू है। तो यहाँ पर गिवन हाइपोथेसिस ट्रू हो जाती है। अब अगर मैं ये देखता हूँ कि एफ वन की वैल्यू क्या आती है, एफ वन की वैल्यू यहाँ से फाइव आएगी क्योंकि एफ one equal to five into one यानी कि फाइव। तो आप देख सकते हैं कि फर्स्ट इंटरवल में फाइव और सिक्स, अगर इंटरवल फाइव कॉमा सिक्स ये ओपन इंटरवल है तो यहाँ पर फाइव और सिक्स एक्सक्लूडेड है, यानी कि फाइव इसमें लाई नहीं करता है। तो ये वाला जो ऑप्शन है ये हमारा डिस्कार्ड हो जाएगा। अगर मैं ऑप्शन बी की बात करूं तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन सी में ये भी गलत होगा और ऑप्शन डी भी हमारा गलत होगा। जो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन।